नमस्कार दोस्तों दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि आज सावन का तीसरा सोमवार है, तो आज के दिन सावन के तीसरे सोमवार को ताजनगरी आगरा में आज का दिन कैलाश महादेव मंदिर के लिए फेमस है। इस मेले में और इस मंदिर में महादेव बाबा के दर्शन और उनकी पूजा अर्चना के लिए सुबह से भक्तों का जन सैलाब उमड़ पड़ता है। दर्शन को आने वाले भक्त महादेव के इस सावन के खास महीने में खुश करने के लिए कोई भी कसर नहीं छोड़ते हैं। आज सावन के इस खास सोमवार में और मुख्य रूप से कैलाश महादेव की इस प्रचलित और प्राचीन मंदिर की विशेषता और इतिहास जानना भी जरूरी है। देवों के देव महादेव शिव शंकर का मंदिर यूं तो पूरे देश में मिल जाएगा, पर ये एक ऐतिहासिक मंदिर है जो कि आगरा के सिकंदरा क्षेत्र में स्थित है। इस मंदिर की खास बात यह है कि इस मंदिर में दो शिवलिंग विराजमान हैं, जो कि पूरे देश में किसी भी मंदिर में नहीं है। इसकी इसी विशेषता की वजह से भक्त दूर दूर से इन शिवलिंगों के दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। श्रवण मास के इस मंदिर का महत्व और बढ़ जाता है। ये दुनिया का ऐसा अकेला मंदिर है दोस्तों, यहाँ एक साथ दो दो शिवलिंग मौजूद हैं। श्रद्धालु यहाँ शिवलिंगों की पूजा कर शिव सेवा का साक्षात अनुभव करते हैं। मंदिर का इतिहास महर्षि भगवान परशुराम से जुड़ा हुआ है। कहा जाता है त्रेता युग में भगवान परशुराम और उनके पिता ऋषि जगदयनी ने अपनी तपस्या से भगवान शिव को प्रभावित कर कैलाश पर्वत पे उन्हें यहाँ से लाए थे। तभी से ये जुड़वा ज्योतिर्लिंग यहाँ स्थित है। यहाँ हर सोमवार को भीड़ उमड़ती है और सावन के दौरान तो इतनी भीड़ हो जाती है कि नेशनल हाईवे तक को बंद करना पड़ जाता है। शहर मुख्य शहर से करीब आठ किलोमीटर दूर यमुना की तलहटी में kailash mandir उपस्थित है। इस मंदिर को देखकर यहाँ का इतिहास महसूस होने लगता है। मंदिर के महंत महेश गिरी बताते हैं कि इन जुड़वा ज्योतिर्लिंग के बारे में कहा जाता है, ये शिवलिंग की स्थापना खुद परशुराम और उनके पिता ऋषि जगदयनी के हाथों ही हुई है। इस मंदिर पर एक ही परिवार की छब्बीसवीं पीढ़ी आज भी सेवा में लगी हुई है। दोस्तों, महंत महेश गिरी जी बताते हैं कि त्रेता युग में भगवान परशुराम और उनके पिता ऋषि जगदयनी कैलाश पर्वत पर भगवान शिव की आराधना करने गए थे। उनकी कड़ी तपस्या के चलते भगवान शिव ने उन्हें वरदान मांगने को कहा। इस पर दोनों भक्तों ने उनसे अपने साथ चलने और हमेशा साथ रहने का आशीर्वाद मांग लिया।
इसके बाद भगवान शिव ने दोनों को एक एक शिवलिंग भेंट स्वरूप दिया। जब दोनों पिता पुत्र अग्रवन में बने अपने आश्रम रेणुका के लिए चले, मीन्स रेणुका धाम के लिए चले, तो आश्रम से चार किलोमीटर पहले ही रात्रि विश्राम को रुके। फिर सुबह की पहली बेला में हर रोज की तरह नित्य क्रम के लिए चले गए। उसके बाद ज्योतिर्लिंग की पूजा करने के लिए पहुंचे तो वहां जुड़वा ज्योतिर्लिंग पृथ्वी की जड़ में ही समा गए थे। इन ज्योतिर्लिंग को पिता पुत्र ने काफी उठाने का प्रयास किया, लेकिन उसी समय आकाशवाणी हुई, अब ये कैलाश धाम माना जाएगा। तब से धार्मिक स्थल का नाम कैलाश पड़ गया है। जानकार बताते हैं kailash mandir की स्थापना तो त्रेता युग में हुई थी, लेकिन इस मंदिर का जीर्णोद्धार कई बार कई राजाओं ने भी कराया। ये भी कहते हैं कि यमुना किनारा कभी परशुराम की मां रेणुका का आश्रम भी हुआ करता था। उस समय ऐसी घटना घटी कि यमुना नदी के किनारे बने स्थान को कैलाश नाम दे दिया गया। भगवान त्रेता युग परशुराम त्रेता युग के एक मुनि थे, जिन्हें भगवान विष्णु का छठा अवतार भी कहा जाता है। पितामह भृगु द्वारा संपन्न नामकरण संस्कार के अनंतर राम जमदग्नि का पुत्र होने के कारण जाम दग्ने और शिवजी द्वारा प्रदत्त परशु धारण करने के कारण वो परशुराम जी कहलाए। माना जाता है परशुराम जी ने 21 बार हे वंशी क्षत्रियों को समूल नष्ट कर दिया था। क्षत्रियों का एक वर्ग है जिसे है वंशी समाज कहा जाता है, वह समाज आज भी है। इस मंदिर की मान्यता है कि जो भक्त पूरी भक्ति, निष्ठा और लगन से इस मंदिर में पूजा करता है, उन पर महादेव की कृपा बहुत होती है और उनकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। साथ ही सावन के महीने में इस मंदिर की मान्यता और अधिक बढ़ जाती है। भारी संख्या में भक्त इस मंदिर की ओर रुख करते हैं और पूजा पाठ से भगवान को खुश करते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। प्लीज़ मेरी वीडियो को देखिए, शेयर कीजिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब के आगे जो बेल बटन है उसे भी दबाते दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।